Everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chemical properties of metals and Non-metals. So पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था physical properties of metals and Non-metals. तो जिसने वो वीडियो लेक्चर नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, जाके देख लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स और Non-metals में हम पढ़ेंगे कि जब मेटल्स और Non-metals जो है रिएक्शन करेंगे किसी के साथ तो क्या हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा। तो प्रोडक्ट क्या होता है और रिएक्टेंट क्या होता है, सबसे पहले हम वो समझ लेते हैं। रिएक्टेंट्स वो होते हैं जो मिल के जो है रिएक्शन करते हैं और जो हमारे पास फाइनल जो प्रोडक्ट बनता है उसी को हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बोलते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जब हम मेटल्स की रिएक्शन जो है एयर के साथ होती है, जब मेटल्स एयर के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, प्रोडक्ट में हमें क्या मिलता है। So metal combine with oxygen, जब मेटल्स ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होते हैं तो क्या बनाते हैं, मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। That is metal plus oxygen gives us metal oxide. तो मेटल और ऑक्सीजन हमारे पास क्या है, रिएक्टेंट्स है और हमें क्या दे रहे हैं प्रोडक्ट में, मेटल ऑक्साइड्स। तो कुछ एग्जांपल्स से हम इनको समझते हैं। जैसे हमारे पास क्या है, कॉपर प्लस ऑक्सीजन हमें क्या दे रहा है, कॉपर ऑक्साइड। दूसरी एग्जांपल है एल्युमिनियम प्लस ऑक्सीजन दे रहे हैं हमें प्रोडक्ट में एल्युमिनियम ऑक्साइड। तो ये था reaction of metal with air. जब हम ऑक्सीजन मतलब जिस जब भी हम एयर के साथ जब रिएक्ट कराते हैं मेटल्स को, मेटल जब रिएक्ट करते हैं एयर के साथ तो हमें क्या मिलता है, मेटल ऑक्साइड ही मिलता है। इसके बाद हम देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट जो मेटल्स होते हैं वो जब रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ तो वो कौन-कौन सी रिएक्टिविटीज़ शो करते हैं, कौन-कौन सी रिएक्शन होती हैं। तो चलिए, पहला हमारे पास है सोडियम एंड पोटेशियम। सोडियम और पोटेशियम जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो बहुत जल्दी जो है रिएक्ट करते हैं और वो फायर, आग पकड़ लेते हैं। They catch fire if kept in open place. जब हम खुली जगह में सोडियम और पोटेशियम को रखते हैं, हवा में रखते हैं, तो ये बहुत जल्दी रिएक्शन करते हैं और फायर, आग पकड़ लेते हैं। सो इनको हम कहाँ रखते हैं, इनको हम केरोसिन ऑयल में डुबो के रखते हैं। दूसरा हमारे पास F E, F E iron या फेरस बोल सकते हैं हम इसको। ये जो है does not burn on heating, इसको जब हम हीट देते हैं तो ये बर्न नहीं होता है, जलता नहीं है। मगर iron filling burn vigorously, iron filling या पाउडर हम बोल सकते हैं, आयरन पाउडर वो है बहुत जल्दी बर्न हो हो जाता है, बहुत जल्दी जल जाता है।
इसके बाद हमारे पास है copper does not burn but coated with black copper oxide. Copper हमारे पास जो है वो बर्न नहीं होता है, बल्कि उसके ऊपर एक कोटिंग आ जाती है ब्लैक कॉपर ऑक्साइड की, जब ऑक्सीजन के साथ ये रिएक्ट करता है। उसके बाद silver and gold does not react with oxygen. Silver और गोल्ड जो है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो रिएक्शन आएगी वो है एम्फोट्रिक ऑक्साइड। एम्फोट्रिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं? मेटल्स ऑक्साइड, मेटल ऑक्साइड जो हमारे पास होते हैं रिएक्ट विद मेटल ऑक्साइड जो हैं एसिड के साथ और बेसिस के साथ दोनों के साथ रिएक्ट करते हैं और हमें क्या देते हैं, प्रोडक्ट के तौर पे देते हैं साल्ट और वाटर, जिनको हम क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बोलते हैं। मेटल ऑक्साइड जब एसिड्स और बेसिस का रिएक्ट करते हैं और प्रोडक्ट में हमें देते हैं सॉलिड और वाटर, साल्ट और वाटर, तो उसको हम बोलते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। एग्जाम्पल हमारे पास है aluminium oxide plus H C L. H C L जो कि हमारे पास क्या है, एसिड है, हमें क्या देगा, aluminium chloride, salt plus water. दूसरा हमारे पास है aluminium oxide plus N A O H, sodium hydroxide, जो कि हमारे पास बेस है, ये हमें प्रोडक्ट में क्या देगा, N A L O two plus water. अब दूसरी हमारे पास जो रिएक्शन आती है वो है reaction of metal with water. जब वाटर के साथ जब मेटल रिएक्ट करता है तो प्रोडक्ट में हमें क्या मिलता है, मेटल प्लस वाटर। जब मेटल और वाटर रिएक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, मेटल ऑक्साइड या मेटल हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन। तो एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास two N A sodium plus hydrogen water हमें क्या देगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन। दूसरा है calcium plus water gives us calcium hydroxide plus water. Third है iron plus water gives us ferric oxide plus hydrogen. तो हाइड्रोक्साइड वाले कौन, हाइड्रोक्साइड हमें कौन से, कौन से मेटल्स देते हैं जो जल्दी रिएक्ट कर जाते हैं पानी के साथ, और जो आस्ता से रिएक्ट करते हैं वो हमें क्या देते हैं, metal oxide as a product मिलता है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं different metal react with different form of water. अब इसमें भी बहुत सारे मेटल जब रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ तो हमें डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स देखने को मिलती है। जैसे कि हमारे पास सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम है, ये हमारे पास सिर्फ कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। सेकंड हमारे पास एल्युमिनियम, आयरन और जिंक जो है वो स्टीम के साथ ही रिएक्ट करते हैं, भाप के साथ सिर्फ रिएक्ट करते हैं। मैग्नीशियम जो है हमारे पास हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करता है। उसके बाद हमारा कैल्शियम और magnesium float on water surface as bubble of hydrogen stick to their surfaces. तो जब कैल्शियम और मैग्नीशियम रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ तो ये वाटर सरफेस पे ही फ्लोट होते हैं, वाटर सरफेस के बबल के साथ ही तैरते रहते हैं, क्योंकि इनके सरफेस पे जो है हाइड्रोजन चिपक जाता है। उसके बाद सिल्वर, गोल्ड, कॉपर और लेड जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। इसमें हम नेक्स्ट देखते हैं reaction of metal with acid. जब हम मेटल्स को एसिड के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो हमें प्रोडक्ट में क्या मिलता है? प्रोडक्ट में हमें मिलता है सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन। और एसिड कौन सा होता है हमारे पास? डाइल्यूट एसिड। डाइल्यूट एसिड के साथ ही रिएक्ट करवाते हैं। Example iron plus H C L acid हमें क्या देता है? Ferric chloride plus water. Second हमारे पास aluminium plus H C L product क्या देगा? Aluminium chloride plus water. तो फोर्थ हमारे पास जो रिएक्शन है, reaction of metals with solution of other metal salt. तो जब मेटल को हम रिएक्ट करवाते हैं दूसरे मेटल साल्ट के साथ तो हमें क्या मिलता है प्रोडक्ट में? Metal A plus salt solution B. जब metal A salt solution B के साथ रिएक्ट करता है तो एज ए प्रोडक्ट हमें मिलता है salt solution A plus metal B. इसको हम डी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी बोलते हैं। For example iron plus copper sulphate हमें क्या देगा? फेर, फेरिक सल्फेट या आयरन सल्फेट प्लस कॉपर। तो इसमें क्या हुआ, मेट, मेटल ए जो है हमारे पास मेटल बी की साइड चला गया और सॉल्ट सोल्यूशन जो बी था वो सॉल्ट सोल्यूशन बी की साइड आ गया। तो इसी को हम बोलते हैं, ये यहाँ पे डिस्प्लेस हो गए, इसी को हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।